हेलो एंड वेलकम एवरीवन जैसा आप लोगों को पता होगा कि बोपी वालों ने ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को एक नोटिस निकाली थी, जिसमें इन्होंने ये बोला कि जो सीट्स हैं गवर्नमेंट सीट्स हुई प्राइवेट सीट्स हुई BSc nursing BSc paramedical and BSc technology courses में in government college and private college in union territory Jammu and Kashmir and union territory Ladakh जो BScnursing की सीट्स हैं, वो हम अलॉट करेंगे स्टूडेंट्स को neet के स्कोर के बेसिस पे, neet के मेरिट के बेसिस पे। लेकिन आज यानी सेवन्थ जुलाई को यहाँ पर, सॉरी एट्थ जुलाई को यहाँ पर नोटिस आया है regarding BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology courses. आज एट्थ जुलाई को नोटिस आया है, इसमें यह लिखा गया है कि यहाँ पर कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा सेशन 2021 के लिए BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology courses के लिए एडमिशन नोटिफिकेशन निकली है। और इस नोटिफिकेशन में यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म्स भी, एप्लीकेशन फॉर्म डेट भी लिखी गई है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म डेट 19 जुलाई से लेकर 7 अगस्त तक हैं। तो यहाँ पर जो मसला ये है कि एग्ज़ाम होगा कि नहीं, यहाँ पर इन लोगों ने ये भी लिखा है कि एग्ज़ाम हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हो roll number slip admit card, यहाँ पर इनको लिखना था कि एडमिट कार्ड हम कैसे डाउनलोड करें या उसकी डेट, तो इसी में इन्होंने लिखा है if entrance test is conducted, अगर एंट्रेंस टेस्ट होगा। सो इनको भी नहीं पता है कि एंट्रेंस टेस्ट होगा या नहीं होगा, रीज़न पता नहीं है कि क्यों नहीं होगा, शायद कोविड का रीज़न दे रहे हैं या और कुछ, तो इनको भी नहीं पता है कि एंट्रेंस टेस्ट होगा या नहीं। If entrance test is conducted, यहाँ पर वेन्यू ऑफ एग्जामिनेशन, इसका मतलब है कि एग्जामिनेशन किस किस जगह पे होगा, तो इसमें भी इन्होंने लिखा है if entrance test is conducted, अगर एंट्रेंस टेस्ट होगा। सो इनको भी नहीं पता होगा कि नहीं होगा। लेकिन एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि एप्लीकेशन फॉर्म आपको ज़रूरी फिलअप करना है। वन थाउजेंड एप्लीकेशन फ़ी है, तो फॉर्म आप फिल करके रखना, फिर आप सेफ हो। फिर जो भी होता है, एग्ज़ाम होता है या नहीं होता है, neet के बेसिस पे सीट्स देंगे या जो ये हैं ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पे सीट्स देंगे, लेकिन एडमिट सॉरी एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना है। फॉर्म ज़रूर भरना। डेट भी मैंने बोला 19 जुलाई से लेकर 8 अगस्त तक। यहाँ पर भी आप देख सकते हो इशुएंस ऑफ एडमिट कार्ड, यानी एडमिट कार्ड कब निकलेंगे और डेट ऑफ टेस्ट, टेस्ट यानी एंट्रेंस कब होगा। इसमें भी लिखा है if entrance test is conducted, अगर एंट्रेंस टेस्ट होगा। सो इनको भी नहीं पता कि होगा या नहीं होगा।
फिर यहाँ पर लिखा है कि the date of entrance test shall be notified separately, अगर एंट्रेंस टेस्ट होगा तो हम डेट बाद में बताएंगे। तो यहाँ पर और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यहाँ पर आप देख सकते हो point number two, in case the board shall not conduct the entrance test, अगर बोर्ड एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट नहीं करेगा, the selection of the eligible candidate shall be base made on the base of percentage of the marks obtained in qualifying exam. यहाँ पर लिखा है कि अगर एंट्रेंस टेस्ट बोर्ड नहीं करेगा तो कैंडिडेट्स की सिलेक्शन किस पे होगी, percentage of the marks obtained in qualifying exam. अब ये पता नहीं है कि ये क्वालिफाइंग एग्ज़ाम कौन है, ये ट्वेल्थ का बोल रहे हैं या और कुछ बोल रहे हैं। सो मेरी सजेशन आपसे यही है कि एप्लीकेशन फॉर्म आप ज़रूर फिलअप करना, उसके बाद देखते हैं कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। इन्होंने भी यही लिखा है कि if entrance test is conducted, अगर एंट्रेंस टेस्ट होगा तो फिर ये डेट्स बोलेंगे और वेन्यू भी बोलेंगे। अगर नहीं होगा तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि सिलेक्शन हम करेंगे on the base of qualifying examination. ये पता नहीं ये कौन क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, ये ट्वेल्थ की बात कर रहे हैं या और कुछ, या neet की, वो हम वो आगे पता चलेगा। तो सजेशन यही है कि एप्लीकेशन फॉर्म आप फिलअप ज़रूर करना, उसके बाद देखेंगे क्या होगा। ये इंपॉर्टेंट मैसेज यही थी।